प्रधान मंतरी नरेडर मोधी ने नए संसर्भवन की छट पर बने राश्ट्रीय प्रतीक का नावरन किया अधिकारियों ने बताया कि कांसे का बना ये प्रतीक 9500 किलोग्राम वजनी है और इसके उचाई 6.5 मीटर है उन्होंने बताया कि इसे नए संसर्भवन के शीर्ष पर बनाया गया है और प्रतीक को सहारा देने के लिए इसके आसपास करीब 6500 किलोग्राम की स्टील की एक सरचना का निर्मान गया गया है पिया मोदी ने इस दौरान संसर्भवन के निर्मान कारे में लगे मजदूरों से भी बातचीत की उन्होंने बताया कि नए संसर्भवन की छट पर राश्ट्रिय प्रतीक लगाने का काम आठ अलग अलग चरणों से पूरा किया गया इसमें मिट्टी से मौटर बनाने से लेकर कम्प्यूटर ग्राफिक तयार करना और कांसे निर्मित आकरती को पॉलिश करना शामिल है इस दौरान प्रधान मंत्री नरींद्र मूदी ने नई संसर्थ के काम में शामिल कारेकरताओं के साथ भी बादचीत की साथी अधिकारियों ने बताया कि इस अशोक स्थम्ब को बनाने में करीब 9 महिने का वक्त लगा है इसे संसर्थ भवन की नई इमारत की छट के बीचों बीच लगाया गया है उन्होंने कहा कि इस स्थम्ब के निर्माण में कुल 8 चड़नों में काम हुआ जिसमें कॉंसेप्ट, स्कैच, क्ले मॉडलिंग और कंप्यूटर ग्राफिक समेथ कुल 8 राउंड में इससे तयार किया गया है